बिजनौर के थाना शिवाला कला क्षेत्र में उधार के मात्र तीस रुपए मांगने को लेकर एक व्यक्ति की लाठी डंडों से पीट पीट कर हत्या कर दी गई। आरोपियों ने मात्र तीस रुपए को लेकर वारदात को अंजाम दिया। वारदात को अंजाम देकर वो मौके से फरार हो गए। घटना से परिजनों में कोहराम मचा हुआ है। एसपी ग्रामीण राम अर्ज ने घटनास्थल का निरीक्षण किया। पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए जिला अस्पताल बिजनौर भेजा। बिजनौर में इंसान बने हैवान। आरोपियों ने यशपाल की जान की कीमत लगाई। मात्र तीस रुपए को लेकर लाठी डंडों से पीट पीट कर उतार दिया मौत की घाट। वारदात को आसानी से अंजाम देकर मौके से फरार। एसपी ने आरोपियों को पकड़ने के लिए तीन टीमें भी गठित की हैं। दरअसल आपको बता दें, जनपद बिजनौर के थाना शिवाला कला क्षेत्रांतर्गत यशपाल निवासी ग्राम टांडा ढाकी और उसी के गांव निवासी भूपेंद्र व योगेंद्र और अशी से यशपाल ने दुकान के उधार के तीस रुपए मांगने को लेकर आरोपी ने यशपाल पर लाठी डंडों से मारपीट कर लहूलुहान कर दिया, जिसमें यशपाल गंभीर रूप से घायल हो गया। स्थानीय पुलिस ने लोगों की मदद से घायल यशपाल को सीएचसी नूरपुर में भर्ती कराया, जहां पर उसकी उपचार के दौरान मौत हो गई। तो वहीं परिजनों में मौत की खबर सुनकर चीख पुकार मच गई। पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पंचनामा भरकर पोस्टमार्टम के लिए जिला अस्पताल बिजनौर भेजा। एसपी ग्रामीण राम अर्ज और क्षेत्राधिकारी चांदपुर द्वारा स्थानीय पुलिस बल के साथ घटनास्थल का निरीक्षण किया गया। अभियुक्तों की गिरफ्तारी के लिए एसपी ग्रामीणों के निर्देशन में तीन टीमें गठित की गई हैं और अन्य जांच पड़ताल की जा रही है।
आज सायं लगभग साढ़े पाँच बजे टांडा ढाकी थाना शिवाला अंतर्गत गांव के यशपाल सना पूरीलाल, जो गांव में ही परचून की दुकान करते हैं, गांव के ही भूपेंद्र, जितेंद्र और अति, जिनसे जो इन्हीं के सजातीय हैं, उनसे परचून की दुकान के बकाये को लेकर के पैसा मांगने के लिए गए थे, जहां पर जो है जितेंद्र, भूपेंद्र और अति द्वारा जो है विवाद होने पर इनको लाठी डंडों से मारा गया। इनके परिवारीजन इनको लेकर के नूरपुर सीएचसी गए, जहां दौरान इलाज इनकी मृत्यु हो गई। इनके भाई के तहरीर पर सुसंगत धाराओं में अभियोग पंजीकृत किया जा रहा है और अभियुक्त गणों की गिरफ्तारी के लिए तीन टीमें बनाई गई हैं। शीघ्र ही इन, इनकी गिरफ्तारी कर कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जाएगी।